Signal app features in Hindi. So so, यहाँ पर मैं आपको Signal ऐप्स के फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन करूँगा, सेटिंग्स के बारे में एक्सप्लेन करूँगा जो आपको एक तरीके से काम में आएगा Signal App को यूज़ करते वक्त। जो Signal App है ये बेसिकली एक MESSAGING APP है जो धीरे धीरे 2020 जनवरी में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है। Most of the users globally basis पे Signal App को धीरे धीरे यूज़ कर रहे हैं और व्हाट्सअप से Signal App में मूव हो रहा है, because WhatsApp की जो प्राइवेसी पॉलिसी वो चेंज हो गई है, जिससे कि मोस्ट ऑफ द यूज़र्स उसके अगेंस्ट है और व्हाट्सअप को यूज़ करना बंद करे और Signal App में मूव हो रहे हैं, because Signal App की जो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी है वो एकदम कम्प्लीटली प्राइवेट है। क्या तो अगर आपको Signal App को किस तरीके से यूज़ करना है, अकाउंट रजिस्ट्रेशन करना है, तो इसके रिलेटेड मैंने डेडिकेटेड वीडियो कवर किया है, so you can check it out in video sections. But फिलहाल अभी मैं Signal App के फीचर्स के बारे में, सेटिंग्स के बारे में एक्सप्लेन करूँगा। अगर आप अपने किसी फ्रेंड को Signal ऐप्स के बारे में अवेयर कराना चाहते हो तो आपको यहाँ पे इन्विटेशन ऑप्शन मिलता है, जिसे आप क्लिक करके अपने फ्रेंड को आप इनवाइट कर सकते हैं अपने Signal App को ज्वाइन करने के लिए। सो लेट्स मैं डायरेक्टली सेटिंग्स ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको Signal ऐप्स की ये इतनी सारी सेटिंग्स है जो अलग अलग चीज़ों में काम आती है। तो फर्स्ट नंबर पर आता है यहाँ पर एस एम एस और एम एम एस। तो यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो मेन ऑप्शन है पूरा एस एम एस के रिलेटेड है। अगर आप चाहो तो Signal App को आप अलाउ कर सकते हैं अपने as a default messaging apps के बेसिस पे। जब भी आपको कोई मैसेज रिसीव्ड होती है आपके मैसेज के इनबॉक्स में, नॉर्मल मैसेजेस, तो वो सारे भी सारे आप आ, Signal App के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। सिंपल आपको इस पर क्लिक करके इसे अलाउ कर देना है और आप चाहे तो इसे as a messenger message apps के बेसिस पे भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है, जिससे जब भी फिर आपको कोई नॉर्मल मैसेज भी आएगा तो डायरेक्टली वो आपको Signal App में शो हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है S M S delivery reports का। तो यहाँ पर चाहे तो आप डिलीवरी रिपोर्ट्स भी आप ले सकते हैं। जब भी आपको एस एम एस सेंड करो या रिसीव करो, अगर आपको कोई रिपोर्ट चाहिए तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। थर्ड, इसमें आपको Signal App में वाईफाई कॉलिंग का भी ऑप्शन मिलता है। एज you can see, जो आपको व्हाट्सअप में देखने को नहीं मिलता, तो ये कम्प्लीटली न्यू है। यानी कि आप वाईफाई, अगर आपके घर में ब्रॉडबैंड है, घर पे इंटरनेट कनेक्शन है, तो वाईफाई कॉलिंग का फीचर का आप यूज़ कर सकते हैं और घर के इंटरनेट का यूज़ करके आप वाईफाई कॉलिंग कर सकते हैं अपने Signal App में। तो ऐसे में आपके मोबाइल में डेटा भी नहीं होगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ जो नेक्स्ट फीचर है Signal App का वो है आपको नोटिफिकेशन सेटिंग्स में। नोटिफिकेशन में आपको सारे के सारे नोटिफिकेशन के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाते हैं, जैसे कि साउंड्स, वाइब्रेशन, एलईडी कलर्स। अगर आप चाहो तो Signal ऐप्स के जो कलर्स हैं उन्हें आप चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ब्लू पे होता है because signal colour का जो लोगो है ब्लू में ही है। बट इसके अलावा आप चाहे तो ग्रीन, रेड, ऑरेंज, ये सारे के सारे ऑप्शन आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज चाहे तो आप नन पे भी सेट कर सकते हैं। Then इसके बाद यहाँ पर आपको चैट्स के साउंड, अगर आप जो भी आप Signal App पे चैटिंग करो तो उसके आपको साउंड चाहिए तो आप इस वाले ऑप्शन को ऑफ ऑन कर सकते हैं, तो ऑफ भी रख सकते हैं। तो मेरे केसेस में मैंने इसे ऑन रखा है। और वाइब्रेशन यानी कि जो भी आपको टाइपिंग करो तो वाइब्रेशन के बेसिस पे ये ऑप्शन होता है। Then down side में आपको कॉल्स के नोटिफिकेशंस के ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आप चाहे तो वाइब्रेशन का ऑप्शन सेट कर सकते हैं, तो रिंग कॉल, रिंगटोन जो भी आप सेट करना चाहते हैं। That's it.
एंड then जो नेक्स्ट SIGNAL का फीचर है वो है प्राइवेसी सेटिंग्स का। तो यहाँ पर आपको सारे के सारे SIGNAL ऐप्स में सिक्योरिटी सेटिंग्स अप्लाई करने के फीचर्स यहाँ पे शो हो जाते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पर SIGNAL App में आपको ऑप्शन मिलता है जिससे कि आप जो आपका नॉर्मल लॉक स्क्रीन होता है आपके मोबाइल में उसे आप डिफ़ॉल्ट बेसिस पे सेट कर सकते हैं आपके SIGNAL App के लिए। सेट करना तो आप इसे डायरेक्टली ऑन कर सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर और ये तो सब नॉर्मल नॉर्मल है, बट यहाँ पर जो मेन है ब्लॉक यूज़र्स, यानी कि अगर आपको SIGNAL App में ऑप्शन मिलता है जिससे कि आप यूज़र को ब्लॉक कर सकते हैं, तो जो भी यूज़र को आप ब्लॉक करेंगे अगर आपको उन्हें चेक इट आउट करना है तो आप ब्लॉक यूज़र के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपको ने यूज़र को ब्लॉक किया होगा उनके नाम नंबर यहाँ पे शो हो जाएंगे। देन डाउन साइड में आपको यहाँ पे सिग्नल पिन का भी ऑप्शन मिलता है, जिससे कि आप यहाँ पे पिन को चेंज भी कर सकते हैं, as you can see that. तो आप यहाँ पर आप अगर आपको कोई पिन चेंज करना तो SIGNAL App में आपको बेसिकली एक फीचर मिलता है जिससे कि आपको पिन यहाँ पे क्रिएट करना होता है, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने अकाउंट को रिकवर करने के लिए। तो आप चाहे तो अपने पिन को यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं। देन इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है अपीयरेंस का। तो इसमें आपको SIGNAL App में फीचर मिल जाता है जिससे कि आप डार्क मोड को इनेबल कर सकते हैं यहाँ पर। तो इनेबल करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद डार्क ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फाइनली आपका जो SIGNAL App है उसमें डार्क मोड का फीचर इनेबल हो जाएगा, as you can see that. So एक तरीके से डार्क मोड का फीचर बहुत ही ज़्यादा यूज़ में आता है। अगर आपको लेट नाइट तक मोबाइल में चैटिंग करने की हैबिट है तो ईज़िली आप डार्क मोड के फीचर का एडवांटेजेस ले सकते हैं। मोबाइल के ब्राइटर लाइट से अपनी आंखों को प्रोटेक्ट रख सकते हैं, which is very very important. अगर आपको ऑफ करना है तो आप यहाँ से इसे ऑफ भी कर सकते हैं। देन जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है चैट्स एंड मीडिया का। तो इसमें तो बेसिकली सारे के सारे जो डाउनलोड्स के ऑप्शन होते थे, आप अपने मीडिया को किस तरीके से डाउनलोड करना चाहते हैं, मोबाइल के डेटा का यूज़ करके या आप वाईफाई का यूज़ करके, तो यह ऑप्शन आपको मिलता है। तो अगर आप मोबाइल के डेटा का यूज़ करके कोई भी ऑप्शन, ऑप्शन को डाउनलोड करना चाहते हैं, इमेज, ऑडियो, वीडियो, तो आप यहाँ से उसे सेट कर सकते हैं। और व्हेन यूजिंग वाईफाई, तो यहाँ पर आप इस ऑप्शन को भी यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो जब भी अगर आपके मोबाइल में वाईफाई चालू होगा तो ऑटोमेटिकली वो इमेज, ऑडियो, वीडियो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलता है मैसेज फंड साइज़ का। तो यहाँ से आप मैसेज के जो चैट्स है उन्हें आप उनके फंड्स को आप मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है small, normal, large, extra large का, as you can see that. तो ये उन लोगों के लिए यूज़फुल होगा जिन्हें एक तरीके से देखने में प्रॉब्लम होता है वर्ड्स को क्लियरली। तो ऐसे में आप इस फंड साइज़ का भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। अब ये है सबसे इम्पोर्टेंट जिसे स्किप नहीं करना है, ये बैकअप है। जब भी आपका सिग्नल अकाउंट आप डिलीट करना चाहते हैं कुछ रीज़न की वजह से, प्राइवेसी के बेसिस पे, और आपके लिए चैट्स इंपॉर्टेंट है जिसे आप खोना नहीं चाहते, तो ऐसे में आप उन चैट्स का यहाँ पर बैकअप ले सकते हैं, which is very very important. Then इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है SIGNAL App का फीचर स्टोरेज का। तो यहाँ पर आपने SIGNAL App में कितने सारी फ़ोटोज़ को डाउनलोड किए, कितने सारी वीडियोस को डाउनलोड किए, कितने सारी फाइल्स, ऑडियोज़ को डाउनलोड किए, तो उन्हें यहाँ पर ये आपको एनालाइज करने में हेल्प करते हैं, जिससे कि आप इजीली यहाँ पर आके आप एनालाइज कर सकते हैं कितने एम बीज़ की फाइल्स है, कितने एम बीज़ की वीडियोस है, आप इजीली यहाँ पर एनालाइज कर सकते हैं। तो एक तरीके से, और यहाँ से आप चाहते हो उन्हें क्लीन भी कर सकते हैं। Yes, and then down side में आपको ऑप्शन मिलता है हेल्प का। अगर आपको Signal App यूज़ करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है, कोई भी परेशानी हो रही है, तो ऐसे में आप यहाँ पे कंपनी को फीडबैक दे सकते हैं। बट मेक श्योर कि आपके मोबाइल में इंटरनेट डेटा ऑन हो जब भी आप उन्हें फीडबैक देना चाहते हो। देन डाउन साइड में आपको ऑप्शन मिलता है एडवांस्ड का। एडवांस में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अपने Signal App के अकाउंट को डिलीट करने का एडवांस में। तो कुछ रीज़न की वजह से अगर आप अपने Signal App को डिलीट करना चाहते हो तो आप यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स में आके अपने Signal App को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। यस, तो डिलीट करने के लिए आपको फिर आपके जो मोबाइल नंबर है जो Signal App में है उस पर आपको एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको एंटर करना है। देन उसके बाद आप Signal App में एंटर कर पाएंगे, यानी कि अपने Signal App को डिलीट कर पाएंगे। सो बेसिकली यही है सारे Signal ऐप्स के फीचर्स जो एक तरीके से व्हाट्सएप में मिलते हैं, but as compare to WhatsApp इसमें आपको थोड़ा ज़्यादा सिक्योरिटी सेटिंग्स मिलते हैं। Yes, as per the my experience. But still अगर मैं कुछ सेटिंग्स है जो मैंने मिस की है तो please let me know in comment. और कुछ भी क्वेश्चन है Signal App के फीचर्स के related, so you can ask me in comment section and and I will gonna really reply to your comment. Thanks for watching.